हाउस की नज़र किन शेयरों और सेक्टर्स पर हैं, डिटेल्स लेकर हमारे साथ गौरव मौजूद हैं। गौरव, गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी, तो सबसे पहले बात करते हैं gail India की, जहाँ पे JP Morgan का एक मानना यह है कि कहीं पे gail India में कहीं पे पॉजिटिव कैटलिस्ट उन्हें देखने को मिल रहा है। तो अगर हम gail India के ट्रेडिंग सेगमेंट की बात करें तो वहाँ पे एक आउट परफॉर्मेंस देखने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस है JP Morgan के हिसाब से। पर अगर हम कंसेंसस का नंबर देखें तो कंसेंसस का मानना यह है कि कहीं पे हमें एफ वाई ट्वेंटी फोर और Q four F Y twenty four में कहीं पे हमें फोर्टीन परसेंट का क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्लाइन देखने को मिल सकता है अर्निंग्स में, और इसी के चलते हुए कोई भी पॉजिटिव सरप्राइज अर्निंग्स में जो आएगा gail India के लिए वो काफ़ी अच्छा रहेगा कंपनी के शेयर प्राइस के लिए। उसके अलावा गैस ट्रेडिंग के जो सेगमेंट है उसमें भी कहीं पे वाइडनिंग स्प्रेड देखने को मिल रहा है JP Morgan को, और इसी के सब के चलते हुए उन्होंने अपना टारगेट प्राइस जो है वो gail India का बढ़ा के हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का किया है और न्यूट्रल रेटिंग जो है वो बरकरार रखा है। अगली बात करते हैं PNB Housing की, जहाँ पे Morgan Stanley ने एक टैक्टिकल एलोकेशन के लिए आइडिया दे के रखा है, जहाँ पे उनका मानना यह है कि प्राइस जो है शेयर प्राइस वो रिलेटिव इंडेक्स के हिसाब से अगले नेक्स्ट अगले साठ दिनों में कहीं पे आउट परफॉर्म करने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। तो उनका मानना यह है कि कहीं पे शॉर्ट टर्म वैल्यूएशन अगर हम कंपनी का देखेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव है। कंपनी अभी फ़िलहाल one point one times price to book value पे ट्रेड कर रहा है और इसी के चलते हुए कहीं पे उनको एक बुलिश व्यू देखने को मिल रहा है। और आखिर में निम्स जो है उसमें भी कहीं पे हमें बेनिफिट देखने को मिल सकता है क्रेडिट रेटिंग के सुधार की वजह से, और इसी के चलते हुए उन्होंने ओवरवेट रेटिंग तो मेंटेन किया है और टारगेट प्राइस जो है वो नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ का बरकरार रखा है। आखिर में बात करते हैं jm financials ने किम्स हॉस्पिटल पे जो इनिशिएशन किया है उसके बारे में, जहाँ पे उनका बाय रेटिंग जो है वो इनिशिएट करते हुए टारगेट प्राइस जो है उन, वो उन्होंने टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड fifty rupees का देके रखा है। उनका मानना यह है कि आइडियल कंपनी है काफ़ी ज़्यादा जो मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल चेन्स चलाती है। केपेक्स लाइट बिजनेस मॉडल की वजह से काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है कंपनी में आगे जाके। कंपनी का जो हॉस्पिटल्स है वो भी काफ़ी कॉस्ट एफिशिएंट वे में चलते हैं। बैलेंस्ड मिक्स हमें और कंपनी में देखने को मिल सकता है कोर और न्यू मार्केट एक्सपांशन में। और आखिर में अगर हम वैल्यूएशन की भी बात करें तो 19 टाइम्स ईवी टू एबिटडा में ट्रेड कर रहा है वो कंपनी, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन है पे है, और इसीलिए एक बुलिश व्यू हमें देखने को मिल रहा है किम्स हॉस्पिटल के लिए भी। तो आगे चलते हुए इन्हीं सब Stocks पे हमारी नज़र भी बनी रहेगी।
ठीक है, तो ये कुछ Stocks हैं जो कि ब्रोकरेज हाउस के रडार पर हैं, इस पर फोकस रहेगा और आगे हम और चर्चा करेंगे। आ, लेकिन अब आप बात करते हैं कमोडिटी मार्केट की और वहां पर ट्रेड क्या रखें ये भी एक बार समझ लेते हैं। हमारे साथ एक्सपर्ट नहीं जुड़ पाए हैं आज, थोड़ी टेक्निकल दिक्कत आ रही है एक्सपर्ट्स को जोड़ने में, आ, लेकिन आ, उनके कॉल्स हैं हमारे पास। कुंवर जी ग्रुप के रवि देवरा जी की तरफ से जो कॉल्स हमें मिली हैं उसमें पहला है जिंक, यहाँ पर वो तेज़ी करने की सलाह दे रहे हैं 212 के स्तर पर, टारगेट होगा 217 का और स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं 210 का। वहीं सोने में भी तेजी करने की सलाह हमने देखा भी शुक्रवार के सेशन में थोड़ी तेजी आई थी, बाइंग नजर आ रही है इस बीच सोने में।
अभी भी आप तेजी करके चल सकते हैं। बासठ हज़ार दो सौ के लेवल्स पर मिले सोना तो खरीदारी करके चलिए, यानी कि थोड़ा नीचे आ जाए तब यहाँ पर ट्रेड लीजिए सोने में, तब रिस्क रिवॉर्ड बेहतर नजर आएगा। सिक्सटी टू सिक्स फिफ्टी का होगा टारगेट, स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं सिक्सटी वन नाइन एटी का। तो सोना और जिंक इन दोनों मेटल्स में खरीदारी करने की सलाह एक्सपर्ट्स की तरफ से।